हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों यदि आप पेंशनर है और आपका sbi में अकाउंट है तो आपको जो है हर साल आपका अपना पेंशन रिसीव करने के लिए sbi का पेंशन लाइफ सर्टिफिकेट फॉर्म भरना पड़ता होगा। तो अभी की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि sbi का ये पेंशनर लाइफ सर्टिफिकेट फॉर्म आप कैसे भर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं, certificate to be submitted by pensioner statebankofindia। आप statebankofindia के जिस भी ब्रांच में आप अपनी पेंशन रिसीव कर रहे हैं उस ब्रांच का नेम यहाँ लिख देना होगा। फिर पेंशनर को यहाँ अपना अकाउंट नंबर यहाँ लिख देना है। पेंशनर ने किस क्षेत्र में काम किया है उस हिसाब से यहाँ टिक करना होगा। पेंशनर को यहाँ अपना नाम यहाँ लिख देना है। पेंशनर को यहाँ जो है अपना पीपीओ नंबर यहाँ लिख देना होगा। पेंशनर को यहाँ जो है अपना अकाउंट नंबर यहाँ लिख देना है और पेंशनर को जो है अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने होंगे। फिर पेंशनर को अपना नेम यहाँ लिख देना है। फिर यहाँ प्लेस लिख देना है। आप जिस दिन इस फॉर्म को भरेंगे उस दिन की डेट यहाँ लिख दीजिएगा। फिर यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन। पेंशनर को जो है यहाँ अपना पैन नंबर यहाँ लिख देना है। पेंशनर को जो है अपना मोबाइल नंबर लिख देना है। फिर पेंशनर की डेट ऑफ बर्थ क्या है वो यहाँ लिखनी होगी। फिर पेंशनर को जो है यहाँ अपना आधार नंबर लिख देना है। पेंशनर की कोई ईमेल आईडी है तो वो यहाँ लिख सकता है। पेंशनर को जो है यहाँ अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने होंगे। फिर यहाँ जो है पेंशनर को अपना नाम यहाँ लिखना है। फिर पेंशनर का आधार नंबर क्या है वो यहाँ लिखना होगा। पेंशनर को जो है अपना अकाउंट नंबर यहाँ लिख देना है। फिर नीचे आएंगे सिग्नेचर ऑफ पेंशनर, तो यहाँ जो है पेंशनर को अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। यहाँ प्लेस लिख देना है। आप जिस दिन इस फॉर्म को भरेंगे उस दिन की डेट यहाँ लिख देनी है। फिर यहाँ जो है पेंशनर को सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। यहाँ प्लेस लिख देना है। आप जिस दिन इस फॉर्म को भरेंगे उस दिन की डेट यहाँ लिख देनी है। फिर यहाँ जो है प्लेस यहाँ लिख देना है। आप जिस दिन इस फॉर्म को भरेंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी होगी। इसके बाद आपको एक और फॉर्म मिला होगा एक्नॉलेजमेंट ऑफ लाइफ सर्टिफिकेट, इसको आपको नहीं भरना है। ये सारी चीज़ें आप इस फॉर्म में भर देंगे तो आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना है। आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आया पसंद तो यार लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।